नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Hindi Tricks and Masti में। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त कुमार चौधरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jharkhand के suparsidhdh baba baijnath dham मंदिर के बारे में और baba basukinath dham मंदिर के बारे में। दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा कि कोरोना महामारी के चलते baba baijnath dham एवं baba basukinath dham मंदिर के दर्शन पर रोक लगा दी गई थी, जिसे कि अब राज्य सरकार ने रोक को हटाते हुए आम श्रद्धालुओं के लिए मंदिर के दरवाजे खोल दिए हैं। उसके लिए आपको कुछ नियम एवं कानून का पालन करना होगा। jharkhand सरकार ने एक नई गाइडलाइन जारी करते हुए एक नई वेबसाइट लॉन्च की है, जिस वेबसाइट से आप online e pass जनरेट कर सकते हैं, जो कि आपको दर्शन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। बिना आपको e pass के दर्शन करने नहीं दिया जाएगा। तो आइए इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि किस प्रकार से आप खुद अपने मोबाइल से ही e pass को जनरेट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दूसरे की हेल्प के। तो आइए सीखते हैं। उससे पहले मैं आपको एक निवेदन करना चाहता हूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट करें। आइए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ऊपर में उसके एड्रेस बार में जा कर के आपको टाइप करना है jharkhand darshan dot N I C dot in. Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। इसे जैसे ही आप ओके करते हैं आपके सामने jharkhand दर्शन की वेबसाइट ओपन हो जाएगा और उसके नीचे आपको बाबा बासुकीनाथ एवं baba baijnath dham की बुकिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें दो प्रकार का बुकिंग है, इंडिविजुअल बुकिंग और फैमिली बुकिंग। तो चलिए मैं baba baijnath dham temple का इंडिविजुअल बुकिंग करता हूं। अगर आप फैमिली के साथ जाना चाहते हैं तो फैमिली बुकिंग करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको baba baijnath dham के दर्शन का डिटेल आपको दिखाई देगा। इसे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आइएगा तो आपको बुक दर्शन का एक छोटी सी फॉर्म दिखाई देगा, जिसमें आपको दर्शन का डेट सेलेक्ट कर लेना है। तो याद रखेंगे इसमें आप एक हफ्ता तक एडवांस बुकिंग कर सकते हैं, जैसे अभी एक तारीख से सात तारीख तक शो कर रहा है। इस बीच आपको जब दर्शन करना है उस डेट को आप सेलेक्ट कर लें। तो फिलहाल मैं यहाँ से एक डेट सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद उसके नीचे ठीक दर्शन टाइम आपको सेलेक्ट कर लेना है, जिस टाइम को आप दर्शन करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ छः से सात के बीच में टाइम दे देता हूँ। उसके बाद आप अपना स्टेट, दर्शनार्थी स्टेट सेलेक्ट कर लें। मैं फ़िलहाल jharkhand से हूँ, jharkhand ही रहने देता हूँ। उसके बाद आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लें। उसके बाद नंबर ऑफ पर्सन सेलेक्ट करें, क्योंकि मैंने यहाँ इंडिविजुअल सेलेक्ट किया था तो यहाँ सिर्फ आपको एक का ही ऑप्शन आएगा। अगर आप फैमिली सेलेक्ट करके करते हैं फैमिली बुकिंग, तो उसमें आपका एक से अधिक ऑप्शन मिल सकता है। यहाँ पे देखिए नीचे में अवेलेबिलिटी शो कर रहा है, ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम शो करे। तो अभी यहाँ पे दिख रहा है कि 46 अवेलेबल है। तो उसके बाद अपना मोबाइल नंबर और अपना एड्रेस आप टाइप कर लें। उसके बाद नीचे में फिर आप अपना नाम, एज, जेंडर और आईडी टाइप को सेलेक्ट कर लें। पूरा फिल करने के बाद डॉक्यूमेंट, आपको डॉक्यूमेंट आईडी भी एक सेलेक्ट कर लेना है, आधार, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट जो भी है। फिलहाल मैं आधार सेलेक्ट कर लेता हूँ। अपना डॉक्यूमेंट आईडी सेलेक्ट करके टाइप कर लें और सेल्फ डिक्लेरेशन पर आप क्लिक कर दें और इसे अच्छी तरह से पढ़ लें कि इसमें क्या-क्या दिया गया है। और उसके नीचे में आपका टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, तो आप इसे अच्छी तरह से पढ़ लें और फिर उसके नीचे में आप गेट दर्शन स्लिप पर क्लिक कर दें। आपको यहाँ बताया जा रहा है कि आप डॉक्यूमेंट का नंबर डालें। मैंने आधार कार्ड सेलेक्ट किया था, मैं उसका नंबर डाल के गेट डॉक्यूमेंट स्लिप पर क्लिक करता हूँ तो booking preview for Baba Baijnath आपका एक बार आपको डिटेल चेक करने के लिए बोला जाएगा और उसके नीचे में आप फाइनल सबमिट पर क्लिक कर दें तो आपका दर्शन स्लिप जनरेट हो जाएगा, जिसका आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल से प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। अगर आपका दर्शन स्लिप गलती से आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए हैं तो फिर मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इसे किस प्रकार से दोबारा निकाल सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।